नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है Mrunal Patel और आज हम देखेंगे ट्वेंटी थर्ड जनवरी शनिवार के इंडियन एक्सप्रेस में मुझे एग्जाम के लिए काम की चीज़ क्या लगी। सबसे पहले page one, social media freedom of expression. पिछले साल याद करो, केरला राज्य सरकार एक कानून बना रही थी कि सोशल मीडिया में सरकार के खिलाफ कोई भी आपत्तिजनक चीज़ें लिखेगा तो उसको सज़ा हो सकती है। हालांकि फिर जनता ने बहुत विरोध किया तो केरला राज्य सरकार ने वो कानून हटा दिया था। उसके बाद बिहार राज्य सरकार और उसके पुलिस विभाग ने अब ये जारी किया है कि अगर कोई व्यक्ति राज्य सरकार, उसके मंत्री, विधायक या ऑफिसर्स के खिलाफ कोई आपत्तिजनक ऑब्जेक्शनेबल चीज़ लिखेगा सोशल मीडिया में तो उसको इंडियन पिनल कोड और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के अंतर्गत उसको सजा करेंगे। तो विपक्ष इसका विरोध कर रहा है कि ये सबसे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, अभिव्यक्ति का स्वातंत्र्य वो चला जाएगा। खैर, असल में कितने साल की सज़ा हो सकती है, आईपीसी में कौन से कोड या सेक्शन में क्या प्रावधान है, उतनी बारीकी से तैयार करने की ज़रूरत नहीं। एक आध लाइन में याद रखने का मुद्दा कि अलग अलग राज्यों में राज्य सरकार सोशल मीडिया पे अपना विरोध न हो ऐसे जो भी नियम कानून बना रहे हैं वो भी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के सामने एक चुनौती है। दूसरे समाचार एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन के बारे में। National highways authority of India यानी एन एच ए आई, जो कि हाईवे मिनिस्ट्री के नीचे की एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, कर्नाटक हाईकोर्ट में उन्होंने एक जवाब दिया जो कि काफ़ी दिलचस्प है। एन एच ए आई ने कर्नाटक हाईकोर्ट में ये बताया कि ये जो एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 बना था, पर्यावरण संरक्षण कानून, वो पर्यावरण सुरक्षा के साथ साथ क्योंकि विदेशी ताकतों का हम पर प्रेशर ज़्यादा था इसलिए भारत सरकार ने कानून बनाया था। मतलब वो जैसे कि दोषारोपण कर रहे हैं कि 1972 का United Nation Conference on Human Environment जो स्टॉकहोम में हुआ था, उसमें भारत सरकार ने कुछ कहा था कि हम कानून बनाएंगे, इसलिए बनाया गया था। और आज की तारीख में ये सब कानून के चलते बहुत सारे एनजीओ कोर्ट में जाके फालतू की पिटीशन डालते रहते हैं और उनको भी कुछ विदेशी ताकतों से पैसा मिल रहा है, जिसके चलते हमारे हाईवे डेवलपमेंट और दूसरे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट सही से क्रियान्वित नहीं हो सके। हालांकि बाद में उनको लगा कि ऐसा सब कोर्ट में नहीं बोलना चाहिए था, तो अब उन्होंने वापस कर्नाटक हाई कोर्ट में दिया कि हम अपना स्टेटमेंट विड्रॉ करना चाहते थे, लेकिन फिर कर्नाटक हाई कोर्ट ने इस पर नाराज़गी और सख्ती दिखाई है। तो इसमें से सबक क्या लेना है एग्ज़ाम के लिए? पहला सबक तो ये कि ऑफिसर की भाषा शालीन होनी चाहिए। आपको लग सकता है शायद ये सही भी हो सकता है, लेकिन जब आप कोर्ट में कोई स्टेटमेंट सबमिट कर रहे हैं तो आपकी भाषा शालीन होना चाहिए। विदेशी ताकतों के चलते दबाव में पार्लियामेंट ने कानून बनाना पड़ा था। जब आप ऐसा कुछ बोलते हैं उसका मतलब कि भारत की पार्लियामेंट जो संविधान के हिसाब से सॉवरेन है उसको भी आप उसकी अवमानना कर रहे हैं कि वो विदेश के दबाव में किया था वगैरह। तो यानी ऑफिसर की भाषा शालीन होनी चाहिए, वरना फिर शर्मिंदा होने पड़े और कोर्ट में कहे कि नहीं मुझे अपना स्टेटमेंट वापस लेना है, वो तो मुझे गलती से मिस्टेक हो गया वगैरह। तीसरे समाचार, किशोर किसानों का जो आंदोलन चल रहा था सरकार के साथ वो मंत्रणा कर रहे थे। आखिर में सरकार ने एक ऑफर दी थी कि 18 महीनों तक इस किसान के वो तीन कानूनों को हम सस्पेंड करेंगे और तब तक कुछ सॉल्यूशन लाते हैं, लेकिन उस पर भी किसान कुछ मानने को तैयार नहीं थे। तो अब सरकार ने ये कहा है कि वही हमारी बेस्ट ऑफर थी कि 18 महीने के लिए कानून सस्पेंड करते हैं। अब आगे की मीटिंग की कोई डेट फिक्स नहीं की कि यही हमारा बेस्ट ऑफर है, इस पर आप गौर करिए और इस पर लगे तो फिर वापस मिलते हैं। यानी कि शायद अब सरकार ने ये मन बनाया है कि इनको ऐसे ही बैठे रहने दो, तो हो सकता है धीरे धीरे अब जैसे भी हार्वेस्ट यानी फसल कटाई के सीजन आएगी तो धीरे धीरे किसान सब चले जाएंगे और ये मूवमेंट ऐसे ही फिजल आउट हो जाएगी। खैर, ball by ball commentary not important. उसके अलावा सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया में आग लगी थी जिसमें एक हज़ार करोड़ का नुकसान, दुखद समाचार, लेकिन एग्जाम के लिए काम का नहीं। इसके अलावा वही सब अर्नब गोस्वामी की व्हाट्सएप चैट और वैक्सीन वगैरह की बातें। फिर वही सूरत का वो लड़का जो घर छोड़ के भाग गया था कि मुझे ऑनलाइन क्लास में कुछ समझ नहीं आता, उसकी भी एक वापस स्टोरी कवर की है, लेकिन उसमें जो एग्ज़ाम के लिए जाने लायक था हमने एक दो दिन पहले पढ़ लिया। आगे बढ़ो, पेज टू अनुसंधान में कुछ काम का नहीं। पेज थ्री, गुजरात के एक पोएट झवेरचंद मेघानी, जिनको महात्मा गांधी ने राष्ट्रीय शायर की उपाधि भी दी थी, उनकी 125वीं जन्म जयंती होने वाली है पर्सन इन न्यूज़ आर्ट कल्चर के लिए। जॉब वैकेंसीज, सूरत में कुछ college D R Patel commerce college, फिर दूसरा सी बी पटेल कंप्यूटर कॉलेज वगैरह वगैरह में असिस्टेंट प्रोफेसर की रिक्रूटमेंट है। English, economics, M B A, computer science, microbiology, mathematics, accountancy वगैरह के लिए। और उन्होंने विज्ञापन में लिखा है कि कंप्यूटर साइंस, माइक्रोबायोलॉजी, मैथ्स, इसका तो ये चौथी बार विज्ञापन दे रहे हैं कि कोई प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर नहीं मिला, भाई कोई आ जाओ। तो आप में से कोई दिलचस्पी रखता है तो भाई जाइए, चार बार ये एडवर्टाइजमेंट दे चुके हैं। पेज फोर, यहाँ पर भी स्टेट स्पेसिफिक समाचार गुजरात एडिशन से, लेकिन एथिक्स पेपर में लिखने लायक मुद्दे। प्रश्न ये है कि डिसप्रपोर्शनेट एसेट्स यानी आय से अधिक संपत्ति कई मिनिस्टर के पास, कई आईएएस ऑफिसर, सरकारी बाबुओं के पास होती है, क्योंकि वो दो नंबर का काम करके पैसा कमाते हैं। लेकिन कई बार ऐसे केस में anti corruption bureau ACB raid भी करता है, संपत्तियों को जब्त भी करता है, लेकिन कोर्ट में वो सब आरोपी छूट जाते हैं क्योंकि सही से सबूतों का कलेक्शन, प्रेजेंटेशन नहीं हो पाता। So what is the solution? इसके लिए सबसे पहले अपने नौजवान लोगों को रिक्रूट करें, जैसे national forensic science university, national law university, chartered accountant, MBA finance, दूसरे आईटी एक्सपर्ट्स वगैरह, ताकि जब भी किसी मिनिस्टर या ऑफिशियल के घर पे छापा मारा जाए, सब एविडेंस इकट्ठा किए जाए, तो ऐसी टीम जिसमें ये यंग माइंड्स होंगे, ज़्यादा टेक सेवी हैं, तो bank account document, property document, ये जो ऑफिसर था उसकी पूरी कैरियर में कहाँ कहाँ पोस्टिंग हुई थी और उसके कहाँ कहाँ पर नए नए प्रॉपर्टीज़ हैं, उन सब का जीपीएस ट्रैकिंग से कुछ लिस्ट बनाए, उनकी online shopping habit, social media activity, Instagram पे कौन कौन से फ़ोटो डाले थे कि कब मॉरिशस और कब स्विट्ज़रलैंड घूमने गए थे, ये भी लोग और उनके शायद ये ऑफिसर खुद अपने सोशल मीडिया में बहुत फ़ोटो नहीं डालता हो, लेकिन उसके बेटे बेटियाँ वो तो इंस्टाग्राम पे चौबीस घंटे लगे ही होंगे, तो वो सब का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करके एक पूरी चेन बनाई जाए कि ये ऑफिसर और उसके इतने रिलेटिव और उनके नाम पर इतनी बेनामी प्रॉपर्टी, और फिर उसका सही से कंपाइलेशन करके पब्लिक प्रोसिक्यूटर यानी सरकारी वकील को दिया जाए तो वो कोर्ट में बहुत अच्छे से प्रेजेंटेशन यानी जिरह कर सकता है। गुजरात एसीबी ये सब कर रहा है, जिसके चलते पहले से दो गुने कन्विक्शन रेट बढ़ गए। मतलब आरोपी तो पकड़ते ही थे, लेकिन कोर्ट में जो दोषी साबित हो पहले जितने होते थे उससे डबल हो रहे हैं, क्योंकि उन्होंने ऐसा ये नया मॉडल अपनाया है। तो एथिक्स और करप्शन से कैसे लड़ेंगे बोल बच्चन में लिखने लायक मुद्दे। पेज फोर पे दूसरे प्लेसेस इन न्यूज़, इंडिया का सबसे बड़ा multi modal logistic park Ahmedabad के करीब साणंद में अदानी डेवलप करेगा। लेकिन अभी ऐसा मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी समझौते का वो हस्ताक्षर ही हुए, असल में ये बना नहीं। कई बार ये पाया जाता है ऐसे जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी एमओयू साइन तो होते हैं, लेकिन असल में वो प्रोजेक्ट आगे बढ़ता नहीं। तो अभी से प्लेसेस इन न्यूज़ में भारत का सबसे बड़ा लॉजिस्टिक पार्क साणंद अहमदाबाद गुजरात में बनेगा, लेकिन ये असल में थोड़ा और आगे बढ़े, कम से कम उसका शिलान्यास या भूमि पूजन हो, फिर हमने एमसीक्यू में तैयार करना चाहिए फॉर नॉन IES एग्जाम्स। फिर पेज फाइव बड़ा सा विज्ञापन काम का नहीं, पेज सिक्स राशि भविष्य काम का नहीं, पेज सेवन भी विज्ञापन काम का नहीं, पेज एट कॉलम्स। सबसे पहले लेफ्ट साइड के छोटे छोटे कॉलम, शेयर बाजार बीएसई सेंसेक्स फिफ्टी थाउजेंड की सीमा को क्रॉस कर गया, लेकिन आगे क्या हो सकता है उसकी सब चीज़ें, लेकिन बेसिक आइडिया तो हमने कल ही ले लिया था, इसमें नया कुछ नहीं। दूसरा छोटा कॉलम है साउथ दिल्ली म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन, उन्होंने सब रेस्टोरेंट मालिकों को ये लिख के भेजा है कि आपने कंपलसरीली डिस्प्ले करना होगा कि आप जो नॉनवेज आइटम परोस रहे हैं तो उसमें जो मांस उपयोग में आ रहा है वो पशु को कैसे मारा था, हलाल मेथड से उसको मारा गया था जो कि ज़्यादातर मुस्लिम समुदाय के जो कत्ल खाने उसमें हलाल मेथड यूज़ करते हैं, या फिर झटका मेथड से मारा गया था जो कि खाटिक समुदाय के जो कत्ल खाने होते हैं उसमें वो यूज़ करते हैं। तो इस पर क्रिटिसिज्म ये हो रहा है कि दिल्ली हाईकोर्ट ने अभी इनको म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन को क्रिटिसाइज़ किया था कि आप एम्प्लॉय की सैलरी और पेंशन का पैसा टाइम पे रिलीज़ करो, वो सब काम एक तरफ, और ये कि हलाल मेथड है कि खटका मेथड या झटका मेथड है, और ये फूड स्लॉटर को भी कम्युनलाइज या पोलराइज करने की कोशिश की मुस्लिम समुदाय वाला ये और ये दूसरे सम, जबकि रियल लाइफ में रेस्टोरेंट में जो पकाकर मांस दिया जाए तो कोई उसको देख के नहीं पता कर सकता कि हलाल मेथड था या झटका था या खटका मेथड था। तो यानी कि ऐसे पोलराइजेशन मुद्दों पर नगर पालिका नगर निगम का जो काम होता है डेवलपमेंट करे, उसकी जगह ये सब में टाइम वेस्ट हो रहा है। खैर एग्जैक्ट मुद्दा क्या है वो तैयार करना इंपॉर्टेंट नहीं, लेकिन इससे हमको समझने को मिलता है कि लोकल बॉडीज़ mains पेपर टू में कई बार पूछा गया है कि लोकल बॉडीज़ प्रभावी रूप से काम नहीं कर पा रहे हैं, उसके क्या कारण। तो वैसे तो बहुत सारे कारण हम जानते हैं कि उनके पास फंडिंग में पैसा नहीं है और बहुत ज़्यादा ये कास्टिज्म वगैरह चलता है, लेकिन ये और मुद्दा कि ध्रुवीकरण के चलते पोलराइजेशन करने के लिए food habits, clothing habits, marriage, ये सब में उनका दिमाग लगा रहता है, जबकि सड़क स्वच्छता, डेंगू, वो सब पे काम करना चाहिए। तीसरा छोटा कॉलम है बर्नी सैंडर नाम का एक व्यक्ति जो बिडेन के शपथ समारोह में उसने कुछ मोजे पहन के बैठा था और उसके मीम्स जनरेट हुए, ये कोई अपने लिए काम करने आगे बढ़ो। पेज एट पर बड़े कॉलम में इकोनॉमिस्ट जीन रेजी, उन्होंने पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जो अपने मेंस पेपर थ्री का मुद्दा है, उस पर कुछ बातें लिखी हैं। आप जानते हैं नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम या कानून 2013 में जो बना, उसमें ये बात है कि जो गरीब परिवार हैं उनको कोवर्स ग्रेन्स मतलब ज्वार बाजरा वगैरह एक रुपये प्रति किलो, गेहूँ वीट दो रुपये प्रति किलो, चावल राइस तीन रुपये प्रति किलो, ऐसा प्रति व्यक्ति पाँच पाँच किलो का कोटा हर महीने मिलता है। और ऐसा करके भारत की करीब 67 परसेंट आबादी को कवर करने की कोशिश। तो इसका सब आकलन लगाए कि कुल मिलाकर कितना अनाज चाहिए होगा, तो पता चले मैक्सिमम 60 मिलियन टन से ज़्यादा अनाज नहीं चाहिए इसके लिए। लेकिन फिर भी फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी एफसीआई हर साल मिनिमम सपोर्ट प्राइस यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य पर किसानों से जो अनाज खरीदती है, तो समझिए 60 मिलियन तो चाहिए होगा हर साल फूड सिक्योरिटी एक्ट के लिए। थोड़ा हम लोग बफर स्टॉक भी रखें कि कोई कोरोना जैसी चीज़ आ गई या कुछ अकाल की परिस्थिति करके 10-15 मिलियन टन और भी रख लेते हैं। लेकिन उससे भी ज़्यादा ये तो खरीदी कर रहे हैं कि 2019 में करीब 90 मिलियन टन इन्होंने ये गेहूं चावल खरीदा किसानों से। 2020 में प्रोजेक्शन है कि 100 मिलियन टन, मतलब ज़रूरत से 40 मिलियन टन और ज़्यादा खरीदा जा रहा है। तो किसान भी मौज में आ जाते हैं कि हाँ गेहूं चावल तो सरकार मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे खरीद रही है तो हम यही उगाएंगे। और ये दाल यानी पल्सीज, वेजिटेबल, सब्जियां, ये सब उगाने में मज़ा नहीं, क्योंकि वो तो कोई खरीदने वाला अच्छे दाम पर हमसे खरीदते नहीं। तो इसके चलते महंगाई बढ़ रही है, क्योंकि गेहूँ चावल अधिक मात्रा में, लेकिन दाल और फल सब्जियाँ किसान कम उगा रहे हैं। सेकंड प्रॉब्लम, ये फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया ने ज़रूरत से ज़्यादा 40 मिलियन टन अनाज खरीद लिया, उसको रखने के लिए उनके पास गोदाम की व्यवस्था नहीं है, तो वो सब अनाज सड़ रहा है। कई बार आपने फ़ोटो देखे होंगे। तो यानी एक तरफ है प्रोक्योरमेंट यानी विपणन जो किसानों से खरीदा, और सामने डिस्ट्रीब्यूशन यानी वितरण जो गरीबों को राशन का अनाज देना है, इन दोनों के बीच इम्बैलेंस है। तो सोल्यूशन क्या है? पहला सोल्यूशन ये हो सकता है कि सिर्फ गेहूं चावल नहीं, और भी कुछ कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंतर्गत सब्जियां या दूध या पल्सीस या एडिबल ऑयल, खाना पकाने का तेल, वो सब भी गरीबों को सब्सिडाइज दाम पर दिया जाए। उससे एक फ़ायदा ये होगा कि कुपोषण की समस्या, माल न्यूट्रिशन थोड़ा कम हो, क्योंकि सिर्फ गेहूं चावल नहीं, उसको दाल भी मिले, एडिबल ऑयल भी मिले, उस हिसाब से थोड़ा और कुछ प्रोटीन और दूसरे तत्व मिले। तो एक ये काम हो सकता है जिसके चलते किसान भी गेहूं चावल के अलावा ये वेजिटेबल्स, पशुपालन, दाल, ऑयल सीड वगैरह उगाना शुरू करे। This is one solution. दूसरा, प्रति व्यक्ति ये कि फूड सिक्योरिटी एक्ट में पाँच किलो अनाज सब्सिडाइज मिलेगा, उसको बढ़ाया जाए कि सात किलो, दस किलो, ताकि गरीबों को और अनाज दे दो और अपने एफसीआई के गोडाउन से माल खाली हो जाए। ये दूसरा तरीका हो सकता है। तीसरा तरीका, ये जो एफसीआई ने इतना ज़्यादा बेफिजूल का गेहूँ चावल खरीद के रखा है, उसको बायोफ्यूल, बायो इथेनॉल बनाने में उपयोग हो, या गाय भैंस को कैटल फीड के रूप में खिलाया जाए, या फिर कि बाहर एक्सपोर्ट कर दिया जाए वगैरह। और चौथा कि एमएसपी प्रोक्योरमेंट पर कुछ अपर लिमिट तय हो कि साल में इतने मिलियन टन से ज़्यादा तो नहीं खरीदेंगे, भले इलेक्शन आने वाले हों तो किसानों को तुष्टीकरण करना है, वो सबसे बचा जाए। तो ये mains paper three public distribution system में क्या चुनौतियाँ हैं, ये जिन रेजी का इतना माल हमने पढ़ लिया। पिछले साल के Economic Survey ने भी कुछ सजेशन दिए थे कि डायरेक्ट गरीबों को पैसा दे दो और वो बाज़ार से खरीद ले वगैरह। तो इतने मुद्दे आप जोड़े आराम से ये टॉपिक ही ख़त्म हो जाता है, इससे आगे और आप पढ़ भी लेंगे तो भी 250 वर्ड्स में लिखने लायक जगह नहीं बचेगी। पेज एट पर दूसरा बड़ा कॉलम है व्हाट्सएप फिक्स। वो ऐसी सब बात की व्हाट्सएप की डेटा प्राइवेसी और उसमें अगर हमने कानून बनाता था ऐसे, लेकिन कुछ नया जाने लायक नहीं, आगे बढ़ो। फिर हम चले पेज नाइन। पेज नाइन कॉलम में एक है अमृता दत्ता, महिला सशक्तिकरण के बारे में लिखा है। तो ethics paper four, patriarchal attitude towards domestic work, घर का काम वो महिला करे पुरुष नहीं करे, ऐसी एक भावना, ये चीज़ पेपर फोर। और फिर पेपर वन में भी कि महिलाओं के मुद्दे क्या है। तो पता ये चलता है कि भारत में एक भावना रहती है कि घर का काम, बच्चों की देख रेख, सफाई, खाना पकाना, ये या तो महिला करे या लोअर कास्ट की कोई काम वाली बाई रखे वो करे, पुरुष ने ये काम क्यों करना, ये उसने नहीं करना चाहिए। एज अ रिजल्ट महिलाओं का लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट यानी श्रम बल में उनकी हिस्सेदारी बहुत कम है। श्रम बल में हिस्सेदारी मतलब क्या, वर्किंग एज में कितनी महिलाएं कुछ नौकरी या रोज़गार कर रही है या फिर कि नौकरी या रोज़गार की तलाश में अभी बेरोज़गार है लेकिन उनको नौकरी चाहिए। तो नॉर्वे, स्वीडन वगैरह देशों में आप पाएंगे कि उसमें तो मोर देन फिफ्टी परसेंट महिला ऐसी है जो वर्किंग एज ग्रुप में और कुछ काम कर रही है या कुछ नौकरी की तलाश में। अभी भारत के केस में वो may be twenty five thirty percent ही, बाकी सब महिला वो नौकरी की तलाश में है ही नहीं, क्योंकि उन्होंने ये मान लिया है कि हमने घर में ये सब घर का काम करना है। एज अ रिजल्ट क्योंकि वो सिर्फ घर का काम करती है, उनके पास अपनी इनकम प्रॉपर्टी नहीं होती है, तो पुरुष के अधीन होने पर डोमेस्टिक वायलेंस, घरेलू हिंसा वगैरह भी चुपचाप सह लेती हैं। और ये भावना की काम वाली बाई सब काम करे तो लोअर कास्ट वीमेन, लेकिन उनको मिनिमम वेजेस भी नहीं मिल रहे, कम तनख्वाह मिलती है। कोरोना लॉकडाउन के चलते जो नौकरियां चली गई तो पता चला अलग अलग कंपनियों ने लॉकडाउन के चलते जितने लोगों को नौकरी से निकाला तो पुरुषों को कम निकाला है, उसके प्रपोर्शनेट में महिलाओं को ज़्यादा नौकरी से निकाला है। ऑफकोर्स लॉकडाउन के चलते work from home, e learning, digital technology, ये सब में नौकरियां खड़ी हुई है, लेकिन उधर हम पाते हैं कि महिलाओं को कम तनख्वाह मिलती है, पुरुषों को ज़्यादा तनख्वाह मिलती है। तो जब तक ये सब चलेगा तो मेंस पेपर वन में महिला सशक्तिकरण और पेपर फोर में एटीट्यूड फॉर वीमेन, वो सब में समस्या। पेज नाइन पर दूसरा कॉलम है अरुण मायरा, डेमोक्रेसी ट्रस्ट और वो सब के लिए बोल बच्चन। तो उनका ये कहना है कि डेमोक्रेसी में आधुनिक ज़माने में क्या क्या समस्या है। सबसे पहली समस्या है क्रोनी कैपिटलिज्म, पक्षपाती पूंजीवाद, ये विजय माल्या, नीरव मोदी टाइप की चीज़ें।
या फिर कि बड़े बड़े कॉरपोरेट कंपनियां वही डेमोक्रेसी चला रही, अदानी अंबानी वगैरह, और जिससे लोकतंत्र कमज़ोर हो रहा है। दूसरी समस्या, ग्लोबल टेक्नोलॉजी कंपनी जैसे अमेजॉन, फेसबुक, गूगल, वो तो अलग अलग देशों से भी ज़्यादा पावरफुल हो गए कि डोनाल्ड ट्रंप का भी अकाउंट बैन कर सकते हैं, चीन के दूतावास का भी अकाउंट बैन कर सकते हैं, और फेक न्यूज़ और टारगेटेड एडवर्टाइजमेंट के चलते वो चुनाव को भी इन्फ्लुएंस करते हैं, ट्रंप को जितवाने में मदद की थी। तीसरी समस्या लोकतंत्र में है कि जनता का विश्वास सरकार में, उद्योगपतियों में, मीडिया में, एनजीओ में कम हो रहा है, क्योंकि फेक न्यूज़, सोशल मीडिया ये सब के चलते जो जहरीला माहौल है। चौथी समस्या है कि जो चुने हुए लीडर्स हैं वो आजकल गरीबों की, किसानों की या सामान्य लोगों की बात सुनने की जगह टेक्नोक्रेट्स, मतलब कोई फॉरेन से डिग्री लेके आया या कोई बड़ा एमबीए करके आया ऐसे लोग, या फिर इकोनॉमिस्ट या कॉरपोरेट कंपनियों के एडवाइज़र, उनकी बात ज़्यादा सुनती है। एज ए रिजल्ट किसानों के जो कानून बने, ऑफकोर्स अच्छे आशय से बनाए गए, लेकिन वो कॉरपोरेट एडवाइज़र्स को सुन के उन्होंने सारे मुद्दे लिख दिए और किसानों के नेताओं को विश्वास में नहीं लिया, इसलिए सब विरोध जारी है। So over reliance on some people while neglecting other people, ये एक समस्या है। पांचवा, चाहे भारत हो या कोई विदेश हो, आजकल सरकारों का ज़्यादा फोकस है ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस, व्यापार में सुगमता, मतलब स्टार्टअप कंपनियों को जल्दी जल्दी अनुमति दे दो, लेबर फैक्ट्री के कुछ इंस्पेक्शन, एनवायरनमेंट का कुछ इंस्पेक्शन नहीं करेंगे, तो ये ज़्यादा फोकस है। लेकिन गरीबों के लिए ईज़ ऑफ लिविंग, जीवन में सुगमता, वो जैसे कि फोकस कम दिखता है। तो जब आप mains paper two, paper four even निबंध में लिखना है तो यही सब बोल बच्चन कर सकते हैं। डेमोक्रेसी के सामने आज क्या चुनौतियाँ हैं, उसी को आगे बढ़ाते हुए और इन्होंने लिखा है कि फेसबुक, ट्विटर, उसमें आप कोई एक किस्म की न्यूज़ क्लिक करो कि Taimur is a click cute baby, तो बस फिर वो उसको आपको उसी प्रकार के न्यूज़ दिखाते रहता है कि Taimur is a cute baby, तो करण जौहर के बेबी का फ़ोटो देखो और ये स्मृति ईरानी के बच्चों का फ़ोटो देखो, क्योंकि ये सोशल मीडिया कंपनी चाहती है कि आप 24 घंटे बस चिपके रहें और उसमें वो एडवर्टाइजमेंट दिखाते रहें। ये चीज़ ख़राब इसलिए है कि अगर आपने एक बार क्लिक किया कुछ न्यूज़ पे कि पृथ्वी गोल नहीं, पृथ्वी फ्लैट है, अर्थ इज़ फ्लैट, ऐसी कंस्पायरेसी थियरी चलती है, सैटेलाइट और ये सब फर्जी, अर्थ इज़ फ्लैट, ऐसे कुछ लोग कंस्पायरेसी थियरी चलाते हैं। एक आध बार आपने ऐसी न्यूज़ क्लिक की तो बस वो पूरे दिन यूट्यूब, फेसबुक, हर जगह आपको इसी टाइप का न्यूज़ दिखाता रहेगा। उसके सामने काउंटर आर्ग्यूमेंट कि अर्थ फ्लैट नहीं, अर्थ को गोलाकार है, ऐसा कोई आर्टिकल या वीडियो आपको देखने ही नहीं देगा वो। तो इससे गेटेड कम्युनिटी, मतलब बंद दरवाज़ा, उसमें गिरा हुआ एक समुदाय, कि उन्होंने एक बात मान ली तो बस वो उससे बाहर देखने को तैयार ही नहीं, काउंटर व्यू पॉइंट क्या है। ऐसी परिस्थिति में ये डोनाल्ड ट्रंप पर लोग ऐस अंधा विश्वास करके मानने को ही तैयार नहीं कि इलेक्शन में कुछ धांधली हुई या नहीं हुई वगैरह। तो डेमोक्रेसी, साइंस, मीडिया, दूसरे कास्ट या रिलीजन के लोग, उन पर हम विश्वास करना ही नहीं चाहते। ये समस्या बढ़ रही है जिससे डेमोक्रेसी को बहुत चुनौतियाँ वगैरह। So again mains paper two four निबंध में बोल बच्चन के मुद्दे। पेज नाइन पर तीसरा कॉलम, किसान कानून को वापस लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, लेकिन वो कुछ नया जाने लायक नहीं। पेज टेन पे चले, कॉलेज एडमिशन में मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ, स्वास्थ्य मंत्रालय के नीचे मुंबई में एक national institute of public health training and research, वहाँ पर अगर आपने masters degree in public health, post graduation diploma in hospital management, sanitary health inspector का कोर्स, जनरल ड्यूटी असिस्टेंट वगैरह के कोर्स आपने करने हो तो उसकी एडमिशन की विज्ञापन है। पेज इलेवन पर भी ऐसे विज्ञापन, पेज ट्वेल्व पर भी सिर्फ विज्ञापन, पेज थर्टीन स्टेट स्पेसिफिक समाचार, लेकिन वही सब स्कूल खुले हैं, लोगों को कोरोना हुआ है, आरएसएस बीजेपी टाइप की चीज़ें, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ खास नहीं। पेज फोर्टीन, पिछले साल याद करो केरला में एक हथनी को कुछ पाइनएप्पल खिलाया और उसमें पटाखे रखे थे जिससे उसको ब्लास्ट करके मार दिया। आज ऐसे ही एक और दुखद समाचार कि तमिलनाडु में एक हाथी घूम रहा था, कुछ लोगों ने जलता हुआ टायर उसके ऊपर मार के डाला और उसको आग लग गई और मर गया। तो man animal conflict Mudumalai tiger reserve वगैरह में बढ़ रही है, इसको कम करने के लिए क्या क्या कदम उठा सकते हैं आप सोचिए। बाकी पेज फोर्टीन पर ऐसे ही सब रेप, मर्डर, लैंड ग्रैबिंग वगैरह के समाचार एग्जाम के लिए खास काम का नहीं। Page fifteen, mains paper two polity के लिए समाचार। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, सहकारी संघवाद, मतलब केंद्र सरकार राज्य सरकार ने मिलजुल के सौहार्द से काम करना चाहिए। लेकिन केरला की विधानसभा ने एक प्रस्ताव पारित किया है कि Comptroller and Auditor General of India CAG, उसने केरला के बारे में कुछ क्रिटिसिज्म लिखा था अपने रिपोर्ट में, तो वो सब गलत है और ये संवैधानिक हमारी चीज़ पर अतिक्रमण हो रहा है। असल में CAG ने अपने रिपोर्ट में पाया Off-budget borrowing, या जिसे हम कहते हैं Extra budgetary resources, बजटेतर संसाधन। मुद्दा यह है कई बार केंद्र सरकार या राज्य सरकार अपनी फिजल डेफिसिट यानी राजकोषीय खाद को कम दिखाने के लिए सरकारी कंपनियों को कहती है कि बाज़ार में आप अपने नाम से पैसा कर्ज पे ले लो और उससे अलग-अलग योजनाएं चलाओ ताकि हमारी फिजल डेफिसिट कम दिखे और वो एक fiscal responsibility and budget management act, FRBM act है, उसमें ये लगे कि हम सब कंट्रोल में सही से चला रहे हैं। तो CAG ने इसकी निंदा की थी और केरला हाउस ने इसकी निंदा की है कि CAG ने ऐसी निंदा क्यों की है। तो अगेन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ के ऊपर भी सम्मान और जो होना चाहिए उसकी जगह सब एक दूसरे के साथ तू तू मैं मैं कर रहे हैं। फिर हम चले पेज सिक्सटीन, जम्मू कश्मीर में एंटरप्रेन्योर्स के लिए नई land allotment policy, state specific exam की तैयारी करें तो काम का, अदरवाइज नहीं। भजन और जागरण के मशहूर सिंगर नरेंद्र चंचल का देहांत हुआ, person in news. Mains paper three internal security border issue में पाकिस्तान से, अफगानिस्तान से, आप जानते थे कि पंजाब वाले लैंड बॉर्डर से नशीले द्रव्य भारत में भेजे जाते थे, लेकिन क्योंकि अब सरकार ने सिक्योरिटी टाइट की है तो ये सब लोग पहले पाकिस्तान और ईरान में के बंदरगाहों पर नारकोटिक ड्रग्स भेजते हैं, उससे श्रीलंका में भेजे जाते हैं और श्रीलंका से छोटी-छोटी बोट में अब भारत में उसको भेज रहे हैं। तो एक आध लाइन में लिखने का मुद्दा। फिर हम चले पेज सेवनटीन, Explained Series में एक तो एमएसपी कैसे काम करता है और वो सब तो हम जानते हैं। दूसरा एक है कि Parliament में बिल पास हो जाए लेकिन सरकार उसको लागू नहीं करे, ऐसे कुछ केस। वैसे कोई दिल बाग बाग हो जाए ऐसी इसमें चीज़ नहीं, लेकिन फिर भी आप पढ़ना चाहें तो खुद से देख लेना।
तीसरा है रंगपुर शिवसागर, असम में एक जगह है जहाँ पर वो प्राइम मिनिस्टर मोदी सब भूमिहीन किसानों को पट्टा यानी ज़मीन के एक अधिकार पत्र देने वाले हैं। तो वो अहोम डायनेस्टी की जगह थी और वहाँ उनकी एक राजकुमारी जॉय मोती का देहांत हुआ था वगैरह। Places in news, medieval India वगैरह में कुछ जानने लायक। फिर हम चले पेज 18 विश्व समाचार में डिसआर्मामेंट यानी निशस्त्रीकरण। अमेरिका और रशिया ने साल 2000 में एक न्यू स्टार्ट ट्रीटी ऐसा समझौता साइन किया था। उसमें मुद्दा यह था कि दोनों ही देश इतने हज़ार से ज़्यादा न्यूक्लियर मिसाइल नहीं बनाएंगे, ऐसा आपस में समझौता था ताकि निशस्त्रीकरण की ओर हम आगे बढ़ सके कि मिसाइल वगैरह कम करते हैं। अब ये जो न्यू स्टार्ट ट्रीटी थी वो साल 2021 करीब फरवरी में एक्सपायर होने वाली है। हालांकि प्रेसिडेंट बिडेन ने कहा इसको 5 साल और एक्सटेंड करते हैं और रशिया कहता है हाँ ठीक है करते हैं। तो मतलब लिखने लायक एक मुद्दा। शायद ये भी हो सकता है कि क्योंकि कोरोना क्राइसिस के चलते दोनों ही देशों की Economy इतनी कोलैप्स हो रही है कि अब मिसाइल बनाने के लिए उनके पास भी पैसा नहीं, तो खुद से ही समझ के कि अब थोड़ा कम ही करते हैं वेपनाइजेशन। दूसरा विश्व समाचार Economy के लिए, बिटकॉइन, वो क्रिप्टो करेंसी कैसे काम करती है आपको पता होना चाहिए कि बिटकॉइन असल में एक ऐसा डिजिटल एल्गोरिदम है, उसको आपने हासिल करना है तो अपने कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करो और उसकी मदद से वो उस एल्गोरिदम को सॉल्व करेगा, जिसकी मदद से आपका जो वॉलेट होगा, डिजिटल वॉलेट, उसमें बिटकॉइन नाम का डिजिटल सिक्का आ जाएगा। अब ये जो ऐसा जो डिजिटल माइनिंग सॉफ्टवेयर के द्वारा किया जाता है तो बहुत पावरफुल कंप्यूटर चाहिए और एक नहीं 20-25 कंप्यूटर आप लाइन में लगा दो और उसका कंबाइंड पावर उसकी मदद से आप करो तो जाके एक आध बिटकॉइन हो सकता है एक महीने बाद आपको मिले। ईरान में वैसे भी उनकी Economy खस्ताहाल चल रही है, तो बहुत सारे उनके ऐसे कंप्यूटर एक्सपर्ट्स उन्होंने अवैध तरीके से ऐसे वर्कशॉप बना दिए कि ढेर सारे उधर कंप्यूटर फिट करेंगे और बिटकॉइन माइनिंग करेंगे। पता चला करीब 450 मेगावाट तो वही लोग बिजली खा रहे ये सब माइनिंग करने के चक्कर में, जिसके चलते उनका जो वोल्टेज फ्लक्चुएशन, लोड मैनेजमेंट, रिहायशी इलाकों में बिजली चली गई और बिजली चली गई तो भी ये लोग सुधरने को तैयार नहीं। डीजल जनरेटर से भी कंप्यूटर चला रहे हैं, जिससे और डीजल पोल्यूशन और उससे स्मॉग की समस्या। सो now Iran government इस पर ज़्यादा क्रैकडाउन करेगी, ऐसा सब तमाशा ये बंद करेंगे। तो बिटकॉइन का एक तो नुकसान हम जानते हैं कि वो अवैध चीज़ों में, मनी लॉन्ड्रिंग, टेरर फाइनेंस में दुरुपयोग तो होता ही है, साथ ही साथ ये पर्यावरण और सामान्य लोगों की बिजली चली जाए ये भी प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा है। इसके अलावा पेज 18 में नेपाल में प्रचंड धमाल जारी है। पता चला नेपाल के 3 भूतपूर्व प्राइम मिनिस्टर भी ये प्रचंड धमाल में शामिल हुए हैं। इससे मुझे आश्चर्य हुआ। अगर हम भारत में कहें भूतपूर्व प्रधानमंत्री तो प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह याद आते हैं। उसके पहले वाले तो ज़्यादातर लोग का देहांत हो गया है, क्योंकि 5-5 साल में अगर प्राइम मिनिस्टर बनता हो तो बुजुर्ग आदमी देहांत हो जाए। इधर 3 भूतपूर्व प्राइम मिनिस्टर जिंदा है, उसका मतलब क्या, या तो नेपाल में लाइफ एक्सपेक्टेंसी ज़्यादा है, जीवन प्रत्याशा कि लोग जापान की तरह 70 ईयर्स 90 ईयर्स तक जीते हैं, या दूसरा कि उधर 2-2 3-3 महीने में प्राइम मिनिस्टर बदलते हैं, इसलिए 3 भूतपूर्व प्राइम मिनिस्टर हैं। खैर आगे बढ़ो, एग्जाम के लिए काम का नहीं। Page 19 economy, Reserve Bank of India ने यह कहा है कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी यानी एनबीएफसी।
उसमें भी बहुत सारे कांड हुए थे। तो अब उन्होंने ये तय किया है कि एक 4 टियर स्ट्रक्चर फॉर सुपरविजन कि base, middle, upper and top layer, अलग-अलग एनबीएफसी को वो क्लासीफाई करके कि बेस लेवल पर हो तो मतलब कि ऐसे जो बहुत ज़्यादा चिंता का विषय नहीं, उस पर थोड़ा कम रेगुलेशन हो, और टॉप लेयर में ऐसे कि जो जहाँ पर बहुत ज़्यादा रिस्क है। लेकिन मित्रों ये भी अभी डिस्कशन पेपर है, असल में लागू नहीं हुआ है। RBI के ऐसे टेक्निकल पेपर पूरे साल चलते रहते हैं, एक हद से ज़्यादा इसमें दिमाग खर्च करने का फ़ायदा नहीं। पर्टिकुलरली जो NBFC, non banking financial sector, तो पुराने वर्षों के आप पेपर उठा के देख लो एनबीएफसी में क्या पूछा। UPSC के IES एग्जाम में तो शायद ही कुछ पूछा है, और जहाँ तक कि नॉन IES एग्ज़ाम, खास करके ये CDS, CAPF वगैरह, उसमें भी पूछता है तो एकदम सुपरफिशियल टाइप की चीज़ है कि थॉमस कुक जो एनबीएफसी कंपनी बंद हो गई वो क्या करती थी, ट्रैवल कंपनी थी या कुछ और, या फिर कार्वी कैपिटल उसको किसने प्रतिबंध डाला, SEBI ने डाला या RBI ने डाला। इस टाइप की बेसिक चीज़ें जो तैयार करनी होती है। इतना बारीक जाने में एक हद से ज़्यादा फ़ायदा नहीं। एक दो साल पहले की Economic Survey में एक बात थी शैडो बैंकिंग, मतलब ये I L N F S और दूसरी कंपनियां जो बैंक तो नहीं है लेकिन बैंक जैसा काम करती है, पैसा कहीं से मोबिलाइज करके बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को लोन दिया और वो कोलैप्स हो जाए तो उससे सॉल्व करने के लिए क्या कदम उठा सकते हैं। तो RBI और सरकार ने क्या क्या कदम उठाए, पाँच पाँच मुद्दे तैयार कर लो। और उसमें लिखने के लिए शायद ये एक और मुद्दा कि भविष्य में ऐसा 4 टियर स्ट्रक्चर कर सकते हैं, लेकिन वो भी बहुत खींच के तो ये एक लाइन का ही मुद्दा हुआ। हालांकि अभी आप पाएंगे कि इस पर एक एक घंटे के वीडियो और बड़ी बड़ी सीरीज शुरू हो जाएगी, तो मैंने आपको बताया इसकी यूटिलिटी भाई बहुत ज़्यादा नहीं है। औकात के हिसाब से टॉपिक तैयार करिए, घुस मत जाओ हर जगह। इसके अलावा आज पेज 19 पर जितने समाचार है कुछ Economy में काम का नहीं, वही सब फेसबुक की पॉलिसी और रिलायंस का प्रॉफिट और सेंसेक्स वापस नीचे गिर रहा है, या पेट्रोल का दाम मुंबई में बढ़ के 92 रुपीज़ हो गया, कुछ काम का नहीं। पूरे साल में पेट्रोल डीजल की और क्रूड ऑयल की क्या ट्रेंड रही थी वो तो Economic Survey में आएगा, एक बार में तैयार करो, आगे बढ़ो। पेज 20 स्पोर्ट्स में आज कुछ काम का नहीं। तो ये था शनिवार का न्यूज़पेपर।